Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या प्रॉब्लम एसोसिएटेड है हमारा जब urban expansion होता है या अर्बन सेंटर की ग्रोथ होती है। ठीक है, तो अर्बन सेंटर, urban expansion का मतलब है urbanization जब होती है तो क्या-क्या हमारी प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं पूरे world में। यहाँ पे इंडिया स्पेसिफिक नहीं है, पूरे world में क्या-क्या हमारे कॉमन जनरल प्रॉब्लम हमारे क्रिएट होते हैं जब हमारी urbanization होती है या urban expansion होती है या अर्बन सेंटर की ग्रोथ होती है तो। ठीक है, तो ये हमारा, अ, इस क्वेश्चन के माध्यम से इसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जो कि हमारे sixty six B P S C, geography mains में पूछा गया था। एक बार क्वेश्चन को रीड करते हैं। What are the problems associated with urban expansion and growth in the world? विश्व में नगरीय फैलाव और वृद्धि से संबंधित कौन सी समस्याएँ हैं? ठीक है, तो नगरीय फैलाव यानी कि मान लो ये हमारी एरिया है और इस एरिया हमारी बढ़ रही है, ठीक है, बढ़ रही है, या इसको सिंपली आप बोल सकते हो urbanization हमारी जब बढ़ती हैं तो क्या-क्या हमारे प्रॉब्लम हमारे होते हैं। ठीक है, तो इसको आप कैटेगराइज कर सकते हो प्रॉब्लम को अलग-अलग कैटेगरी में। हम, हम पहले डिस्कस करेंगे कि हमारी इन्वायरमेंटल क्या प्रॉब्लम होती है, फिर हमारे पॉल्यूशन से लेवल, इन्वायरमेंट में ही पॉल्यूशन हमारे आ जाएंगे, फिर हम डिस्कस करेंगे पॉपुलेशन से रिलेटेड क्या प्रॉब्लम होती है। तो देख लेते हैं एक एक करके हम लोग यहाँ पे। सबसे पहले इन्वायरमेंटल क्या प्रॉब्लम होती है जब हमारी urbanization होती है, अर्बन की एक्सपेंशन होती है। तो इन्वायरमेंट में आप दो कैटेगरी बना सकते हो। इन्वायरमेंट में सबसे पहले हमारी प्रॉब्लम क्या होती है, रिसोर्स डिप्लीशन होते हैं, नेचुरल रिसोर्स की डिप्लीशन होती है, और दूसरी हमारी जो, अ, इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम है वो हमारी पॉल्यूशन की प्रॉब्लम है। रिसोर्स का डिप्लीशन कैसे होता है? जब हमारी अर्बन सेंटर की ग्रोथ होती है या urbanization होती है, अर्बन की एक्सपेंशन होती है, तो क्या होती है वहाँ पे जो पॉपुलेशन है बहुत ज़्यादा हो जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे रूरल टू urban माइग्रेशन होती है, तो यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो जो अर्बन सेंटर होती है वहाँ पे क्या कोई ओवर पॉपुलेटेड रीजन हो जाता है। अब ओवर पॉपुलेटेड रीजन की हमारी खासियत क्या है कि वहाँ पे जो रिसोर्सेज की डिमांड बहुत ज़्यादा हो, हो जाती है, चाहे वो नेचुरल रिसोर्स हो या ह्यूमन मेड रिसोर्सेज हो। ह्यूमन मेड रिसोर्सेज को तो हम भरपाई कर देते हैं वहाँ पे, लेकिन नेचुरल रिसोर्सेज की भरपाई नहीं कर पाते हैं, और उससे क्या होती है वहाँ की उस एरिया की या उस सराउंडिंग एरिया की जो नेचुरल रिसोर्सेज है वो हमारे डिप्लीट होने लगती है। ठीक है, तो नेचुरल रिसोर्सेज डिप्लीट होने लगती है, ग्राउंड वाटर जो हमारी है वो हमारे डिप्लीट होने लगती है, फ्यूल या हमारी फॉरेस्ट है वो हमारी वाइल्ड लाइफ है, लैंड है, ये हमारी सब डिप्लीट करने लगती है। तो हमारे डिप्लीशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज होती है जब हमारी urbanization होती है या urban expansion होती है तो।
दूसरी इन्वायरमेंटल इशू में आप बोल सकते हो पॉल्यूशन लेवल। जब वहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो उनकी ज़रूरत वहाँ पे पूरी होती है, ज़रूरत पूरी होने के बाद जो वेस्ट जनरेट होते हैं, ठीक है, या ज़रूरत पूरी करते समय जो प्रोसेस होती है, प्रोसेसिंग में हमारे पॉल्यूशन यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। पॉल्यूशन में आप देखोगे तो इंडस्ट्रियल वेस्ट हमारे जनरेट होते हैं और अर्बन जो सेंटर होती है, यहाँ पे अर्बन एक तरह से कॉलोनीज बोल सकते हो, अर्बन जो कॉलोनी होते हैं वहाँ जो सीवेज डिस्चार्ज होता है, सीवेज और इंडस्ट्रियल वेस्ट जो डिस्चार्ज होते हैं उससे क्या होती है, यदि सीवेज या इंडस्ट्रियल वेस्ट आप वाटर में छोड़ते हो तो वाटर पोल्यूशन, वाटर की जो टॉक्सिटी है वो हमारी बढ़ जाती है। यदि आप सॉइल में छोड़ते हो तो सॉइल हमारी पोल्यूशन हो जाते हैं, तो उससे हमारी वाटर पोल्यूशन, सॉइल पोल्यूशन बढ़ जाते हैं और ये हमारी फ्लोरा और फोना वहाँ पे जो है वो दोनों की ही वहाँ पे हानिकारक होती है। इसके अलावा हम बात करोगे तो इंडस्ट्रियल जो वेस्ट है या अर्बन जो सीवेज डिस्चार्ज है, इसके अलावा वहाँ पे प्लास्टिक और सॉलिड वेस्ट बहुत ही लार्ज स्केल में जनरेट होती है अर्बन एरिया में, और ये हमारी प्लास्टिक और सॉलिड वेस्ट को अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं करने से वजह से या ट्रीटमेंट प्लांट की कमी होने के चलते या अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं करने की वजह से जो इन्वायरमेंट के है, इन्वायरमेंट के सारे कंपोनेंट को नुकसान पहुंचाता है। इन्वायरमेंट कौन कौन से कंपोनेंट है? एटमॉस्फेयर। यदि सॉलिड वेस्ट को आप जलाओगे, प्लास्टिक को जलाओगे तो एटमॉस्फेरिक हमारी जो पोल्यूशन है वो हमारी बढ़ जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा इंडस्ट्रियल से जो हमारी जो इमिशन होती है उससे भी हमारी एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन होते हैं। फिर सॉइल पोल्यूशन भी होते हैं, हाइड्रोस्फीयर वाटर पोल्यूशन हो जाएंगे, फिर बायोस्फीयर में जो फ्लोरा फोना का नुकसान पहुंचेगा वो भी हमारी हो जाएंगे। तो इन्वायरमेंट के हर जो कंपोनेंट, सारे कंपोनेंट में पोल्यूशन लेवल हमारी बढ़ जाती है जब हमारी अर्बन सेंटर की ग्रोथ होती है। ये हमारी इन्वायरमेंट रिलेटेड हमारी प्रॉब्लम हो गई, ये हमारी कॉमन ग्लोबल लेवल में सब जगह देखने को मिलती है। इसके अलावा दूसरी कैटेगरी हम देखेंगे कि urbanization से हमारी क्या प्रॉब्लम होती है। urbanization से हमारी प्रॉब्लम होती है पॉपुलेशन रिलेटेड प्रॉब्लम, जनसंख्या से रिलेटेड क्या क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप रख सकते हो कि हमारी जनसंख्या से रिलेटेड जो स्लम एरिया है, स्लम एरिया का डेवलपमेंट होता है अर्बन सेंटर में। क्यों? क्योंकि वहाँ पे देखो जो आदमी आते हैं रूरल टू अर्बन माइग्रेशन होते हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं होती है कि अच्छे से क्वार्टर लेके रह पाएँ, ठीक है। और उनके पास स्किल की कमी भी होती है, गरीबी होती है, स्किल की कमी होती है। तो स्किल की कमी हो जाए होने से अर्बन सेंटर में बहुत ही अच्छी जॉब नहीं मिलती है, वो लेबर के काम करते हैं। तो लेबर के काम करते हैं, उनको सस्ती जो हमारी मकान है वो चाहिए होती है, फ्री फोकट का मकान चाहिए होती है। तो इसके अलावा क्या आप देखोगे जो स्लम एरिया होती है जहाँ पे अनयूज्ड जो स्पेस होती है वहाँ पे लोग आ, क्या कहते हैं टेंट गाड़ के या आ, जो टेम्प्रेरी मकान बना के वहाँ पे रहने लगते हैं।
तो उससे क्या होती है, वहाँ पे स्लम एरिया का डेवलपमेंट होने लगता है और वो जो पॉपुलेशन है बहुत ही कम स्पेस में बहुत ज़्यादा लार्ज पॉपुलेशन होते हैं और उससे रिलेटेड वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगती है, क्योंकि न ही वहाँ पे हाइजेनिक फूड मिलेगा, न ही हाइजेनिक वाटर मिलेंगे। तो इस इनके चलते वहाँ पे जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो हमारी बहुत ही ज़्यादा लो होती है स्लम एरिया में। तो पॉपुलेशन रिलेटेड सबसे पहले हमारी बोल सकते हो स्लम एरिया का डेवलपमेंट होने लगता है, urbanization जब होती है या अर्बन का एक्सपेंशन होता है तो। फिर दूसरी हमारी प्रॉब्लम होती है डेमोग्राफिक हमारे चेंजेस होते हैं रूरल और अर्बन दोनों ही एरिया में, ठीक है। क्योंकि आप देखोगे इंडिया में डेवलपिंग कंट्री का पैटर्न अलग है, डेवलप्ड कंट्री का पैटर्न अलग है। डेवलपिंग कंट्री जैसे इंडिया में देखोगे तो रूरल टू अर्बन माइग्रेशन होते हैं, लेकिन यहाँ पे रूरल टू अर्बन माइग्रेशन में मेल ज़्यादा माइग्रेट करते हैं। तो फीमेल, फीमेल जो होती हैं वो हमारी रूरल एरिया में रहते हैं खेती करने के लिए, और मेल जो होते हैं वो हमारी अर्बन एरिया में काम करने के लिए चले जाते हैं। तो अर्बन एरिया में आप देखोगे तो मेल की जो आबादी है वो हमारी ज़्यादा हो जाती है और फीमेल की आबादी जो होती है रूरल एरिया में ज़्यादा हो जाती है। ये हमारी डेवलपिंग केस के, डेवलपिंग कंट्री के केस में होती है, खासकर इंडिया के केस में। लेकिन डेवलप्ड कंट्री की बात करेंगे, डेवलप्ड कंट्री में इससे उलट होता है, ठीक है। मेल जो होते हैं वो हमारे गाँव में रहते हैं खेती किसानी करने के लिए, ठीक है, वहाँ पे मशीनरी से ज़्यादा खेती होती है, तो मेल जो होते हैं वहाँ पे खेती किसानी करने के लिए रहते हैं और फीमेल ज़्यादा माइग्रेट करते हैं कहाँ पे, अर्बन एरिया में, डेवलप्ड कंट्री में। तो वहाँ पे अलग ही सीनरी होती है। तो क्या होती है, डेमोग्राफिक हमारे चेंजेस होते हैं, एट्रीब्यूट जो होते हैं वो हमारी इक्वल वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन आप बोल सकते हो मेल और फीमेल का नहीं होता है। ये हमारी urbanization के चलते होती है, urban expansion के चलते होती है, ठीक है। और यहाँ पे high rural to urban migration भी होती है, ट्रेंड्स जो होती है रूरल टू अर्बन माइग्रेशन वो हमारी बढ़ जाती है, urbanization या urban expansion हमारी होती है। तो, तो ये हमारा दूसरा पॉपुलेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो गया। पॉपुलेशन रिलेटेड पहला प्रॉब्लम क्या था, स्लम का डेवलपमेंट, दूसरा डेमोग्राफी चेंजेस, तीसरा आप देखोगे तो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी हमारी बढ़ जाती है जब हमारे urbanization या अर्बन हमारी ग्रोथ होती है। तो ऐसा इसलिए क्योंकि urbanization जो होती है तो कुछ लोगों को ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है और जो पुअर होते हैं उनको कम फ़ायदा होता है। तो रिच पॉपुलेशन है, पढ़े लिखे जो लोग हैं उनको ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है, इससे वो अमीर तो थे ही और अमीर होते जाते हैं, और जो गरीब थे उनको उतनी इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है, तो वो हमारे गरीब और गरीब हो जाते हैं। तो अमीर और गरीब की जो गैप है वो हमारी क्या होती है, बढ़ जाती है। तो हमारी इनइक्वालिटी हमारी बढ़ जाती है urbanization जब होती है तो। तो ये हमारी पॉपुलेशन से रिलेटेड तीसरी प्रॉब्लम हो, हो गई। चौथी में आप देखोगे तो न्यूक्लियर जो फैमिली का ट्रेंड्स है वो हमारी बढ़ जाती है, क्योंकि urbanization जो होती है तो उसमें क्या होती है कि आ, जो गाँव से जो बंदा होता है वो क्या करता है, फैमिली को छोड़ के काम करने जाता है। तो काम करने जब जाता है अर्बन एरिया में तो हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा अपने बच्चे और अपने बीवी को ले जाए, ठीक है, तो माता पिता को नहीं ले जाता। तो यहाँ पे सेपरेशन जो बोल सकते हो, फैमिली से सेपरेशन हो जाती है और ज्वाइंट जो फैमिली होती थी वो हमारे न्यूक्लियर फैमिली में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये हमारी urbanization की एक तरह से प्रॉब्लम्स में आप इसको काउंट कर सकते हैं। इसके अलावा urbanization जब होती है तो हमारे हाई अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी हमारी वहाँ पे होती है। क्यों? क्योंकि आजकल डेवलपिंग या डेवलप्ड कंट्री में आप देखोगे तो जो अर्बन सेंटर में जितनी तेज़ी से पॉपुलेशन की ग्रोथ हो रही है उतनी तेज़ी से वहाँ पे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है। तो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी और पॉपुलेशन की ग्रोथ में जो गैपिंग ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, इसके चलते पहले से ज़्यादा अर्बन सेंटर में अनएम्प्लॉयमेंट रेट हमारे बढ़ गए हैं। तो ये भी हमारी पॉपुलेशन से रिलेटेड हमारी प्रॉब्लम हो जाएंगी urbanization से, ठीक है। इसके अलावा आ, आप बोल सकते हो वो तो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड आ जाएंगे। अब देखते हैं हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड क्या प्रॉब्लम आएंगी। तो सबसे पहले बोल सकते हो अर्बन स्प्रॉल यहाँ पे होते हैं। urbanization जब होती है, अर्बन की एक्सपेंशन जब होती है तो आ, यहाँ पे जो ग्रोथ होती है ये इस तरह से इक्वल ना होके कहीं कहीं पे हमारी अर्बन स्प्रॉल हो जाती है, यानी इंक्रोचमेंट होती है एरिया की, सराउंडिंग वाले एरिया की, तो हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड हमारी वो प्रॉब्लम हो जाएंगी। इसके अलावा आप देखोगे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा ओवर पॉपुलेटेड होने के चलते अर्बन, अर्बन एरिया में वहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हमारी कमी हो जाती है। जैसे कंजेशन हमारे अर्बन सेंटर बढ़ जाते हैं, ट्रैफिक्स हमारी रोड पे होने लगते हैं और सॉलिड वेस्ट या सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की हमारी कमी हो जाती है। इसके चलते पोल्यूशन हमारे बढ़ते हैं, क्योंकि उतनी ज़्यादा यहाँ पे हमारे पास एक तरह से फाइनेंस की आप कमी यहाँ पे बोल सकते हो। और अर्बन सेंटर में इतनी ज़्यादा क्राउडेड अभी हो गई है कि हमारी हेल्थ और एजुकेशन जो फैसिलिटीज़ है वो हमारी एक तरह से आ, सबके लिए अवेलेबल नहीं है। वैसे आप बोलोगे कि अमीर लोगों के लिए तो यहाँ पे अवेलेबल है, लेकिन गरीब लोगों के लिए यहाँ पे जो हेल्थ और एजुकेशन जो फैसिलिटीज़ है वो हमारी कमी देखने को मिलती है। इसके अलावा रोड और हाईवेज़ हमारे गड्ढे देखने को मिलते हैं और पब्लिक और प्राइवेट जो टॉयलेट है या यहाँ पे जो हमारी क्लीननेस है वो हमारी थोड़ा सा डेवलपिंग कंट्री में खासकर हमारी कमी देखने को मिलती है अर्बन, अर्बन एरिया में। तो ये हमारी अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड हमारी ये प्रॉब्लम हो गया। अब इसके अलावा आप बोल सकते हैं लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड भी urbanization हमारी जब होती है तो प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे इलीगल कंस्ट्रक्शन देखने को मिलते हैं, हर सिटीज में आप देखोगे इलीगल कंस्ट्रक्शन देखने को मिलते हैं और यहाँ पे जो इंक्रोचमेंट देखने को मिलते हैं फुटपाथ और पब्लिक वाले लैंड पे, ठीक है। स्लम भी डेवलपमेंट है देख देख सकते हो, अर्बन स्प्रॉल भी आप देख सकते हो, क्राइम रेट भी हमारी बढ़ जाती है, rape, cyber cyber crime, social conflict, ये सारी चीज़ें बढ़ जाती है। अभी आप इसको बोल सकते हो कि अर्बन सेंटर में मेल पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होने के चलते भी ये हमारी होती है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट ज़्यादा होने के चलते हमारी ये क्राइम इस तरह से बढ़ जाती है।
तो ये रहा दोस्तों हमारी urbanization या अर्बन सेंटर के एक्सपेंशन से पूरे वर्ल्ड में जो कॉमन हमारी प्रॉब्लम होती है, एसोसिएटेड जो प्रॉब्लम्स हैं, उसको हम लोग डिस्कस किए। यहाँ पे सिर्फ प्रॉब्लम्स को डिस्कस करने के लिए बोला था, सोल्यूशन यहाँ नहीं मांगा था। सोल्यूशन यदि आपसे पूछा भी जाता है तो आप बोल सकते हो कि सस्टेनेबल हमारी जब एक्सपेंशन होंगी अर्बन एरिया की, या अर्बन एरिया में सस्टेनेबल डेवलपमेंट डेवलपमेंट की प्रैक्टिस हम करेंगे तो हमारा क्या होगी, काम हमारी बन सकती है, सारे प्रॉब्लम की सोल्यूशन यहाँ पे मिल सकते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट में हमारी क्या होती है, डेवलपमेंट जब करते हैं तो हमारी सबकी डेवलपमेंट करते हैं, इन्वायरमेंट भी वहाँ पे ठीक ठाक रहनी चाहिए, हमारी इकोनॉमी भी ठीक ठाक रहनी चाहिए, पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा बढ़नी नहीं चाहिए, क्वालिटी ऑफ लाइफ हमारी ठीक ठाक होनी चाहिए। तो बैलेंस अप्रोच यदि हम अपना के अर्बन सेंटर की ग्रोथ करते हैं तो हमारी सारे प्रॉब्लम जो हैं ये हमारी मिनिमाइज हो सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों आज के क्वेश्चन का डिस्कशन। आज हम लोग डिस्कस किए कि urban expansion या ग्रोथ से क्या-क्या प्रॉब्लम्स हमारे होते हैं या urbanization से क्या-क्या हमारे प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं पूरे वर्ल्ड में। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. आप कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। यदि कोई पॉइंट यहाँ छूट गए हैं तो आप अपने जो थॉट है उसको आप ज़रूर शेयर कीजिए। तो थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ।